असलम अलेकुम दोस्तों विडियो को में आपको जरूरी इंपोर्टेंट अपडेट बताएंगे जिसके प्रामे आप सब लोगों को जानकारी होना चाहिए अगर आप साओधी अरफ के अंदर रहते हो तो यह वीडियो आपके लिए बहुत इंपोर्टेंट हो जुका है क्यो आगे हम आपको बसके डिसकाउंट के बारे में अपडेट करेंगे और अभी नागरता के बारे में अपडेट करेंगे लिक्नों से पहले हम आपको वदा दें कि सौधी में अभी सुप्रीम कोड की तरफ से आदिस जारी किया गया है कहा गया है कि रिबीट हिलाल के स्थाप अपना कमेटिया बेद सालाओं में चांद देखने की कोशिश करें मतलब चांद को अभी देखने की कोशिश करें और सुप्रेम कोड की तरफ से ये भी इपडेट किया गया कि उम्म अलकुराई कलेंडर के अनुसार मंगलवार मतलब 21 मार्चे 29 सबान है मतलब पहली सबान 21 फ दोस्तों सौधी की अगली अपडेट एक बेहाद इंपोर्टन अपडेट है अगर आप सौधी अरफ के इंदर रहते हो तो सौधी के पवित्र मज़ित मामलों के जनरल पेस्डेंस अपने माता पिता से पिछडे बच्चों को खो जाने से बचाने के लिए स्टीट बैंड बित्रित कर रहा है मतलब यहां पारे सौधी मज़ित मामलों के जनरल के तरफ से ये अपडेट दिया गया है कहा गया है कि सौधी अरफ में जितने भी बच्चे हैं उनको इस्टीट बैंड बित्रित किया जा रहा है ताकि माता पिता से वो अभी बिछड़ना सके मतलब काफी बच्चे खो जाते हैं और उनको दिक्कत होती है बच्चों की मन की सांती के पूजा के साथ मदद यह सिस्टम करेगा और काफी ज्यादा लोगों को फाइदा भी पहुंचाने वाला है बच्चे नहीं खोए इसलिए यह सिस्टम लागो किया जाएगा और अभी बेतरित भी किया जा रहा है जितने भी लोग सौधी एरफ के अंदर हाज उम्रा करने के लिए जा रहे हैं दूस्तों सौधी की अगली बडेट एक बेहद इंपोर्टन बडेट है अगर आप सौधी एरफ के अंदर रहते हो एरपोर्ट टेक्सी चलाते हो तो ऐसे मैं हम आपको बता त्यों हवेड़े की टेक्सिक किस तरह से हैं बाखी अगर इस तरह से अब कोई भी गलती करेगा कोई भी उलंगन करेगा तो उसके खिलाब कड़ी से कड़ी कारवई की जाएगी या ततर बाग की तरफ से कहा गया है कि अभी बिना लाइसंस के कोई भी इस तरह का कारवई ना करें वरना उसके खिलाब कड़े से कड़ी अभी कारवाई तुरंत की जाएगी दोस्तों सौधी की अगली बडेट एक बेहाद इंपोर्टन डेट हैं आपको बता दें कि सौधीरब में कई लोग जाते हैं उनको कई तरह की समस्या का समधान करने के लिए कई जगहों पर स कहा गया है कि दोनों पर्चो को संतो्ष्ट करने के लिए सौंदर फॉड समाधान तक पहुचने के लिए बीचार के बिंदों के बारे में अभी एक परियास किया गया है जहां पर कहा गया है कि एलेक्टानिक माधिम से आपको पॉर्टरल पर लोग इन करना होगा फिर दोस्ताना निप्टान मतलब एक तरह से दोनों लोग एक मुकदमा होगा और मुकदमा के सेवन का मतलब यहाँ पर मुकदमा की सेवा को आपको चैन करना होगा जब आप एक फोम ओनलाइन भरेंगे और उस दोरान आपका जो फिल्ड है मतलब यहाँ पर जो भी बाकी डा उतना होगा काग्जात के साथ में कि हम को यह चाहिए और हमारे प्रोब्लम यह है तो यह सारी जानकारी वहाँ के लिए बेहत खास है क्योंकि सॉधी अरब किंद्र कई स्रामिक ऐसे हैं जिनका एकामा समाप्त हो चुका है उनके उपर हुरूफ लग चुका है उनके उपर कोई केस नहीं है लेकिन फिर भी हो काफी जदा परेशान है तो ऐसे में हम आपको बता दें कि आपके लिए एक खा साल बात वो दुबारा फिर सॉधी अरब में अंटे कर सकेंगे इसके अलावाद जिनका एकामा समाप्त हो चुका है वो लोग किस तरह से तुरंत एकजट लेकर अपने घर जा पाएंगे बीना कपिल के ये सारी जानकारी हम आपको उस वीडियों बताएंगे जल्द वीडि महिने के दवरान यह योजना जारी रहेगी ताकि कोई भी जो भी अगरात है जो भी सामान है उसमें ब्रिद्धी ना कर सके हैं और जो सामान है उसकी पूरी तरह से मोल सुनिश्चित करना बेहत जरूरी है यहाँ पर खास बात यही है कि नेंतरन करने के लिए जो मोल है उस दिगराने किया जा रहा है ताकि जल्द इस तरह के लोंग को पकड़ा जा सके आम ताउर पर लोग पबेत्र रमजान के महीने में इस तरह की धोखादड़ी करते हैं इसलिए उनके खिलाब कड़ी कारोई की जाएगी दोस्तों अगले अबडेट एक बहुत इंपोर्टन अब किया है कि किस तरह से आप सौधी अरफ के अंदर नागरिकता प्राप्त कर सकते हैं लेकिन अभी अभी एक नई अपडेट दी गई जहां पर का गया है कि आंतरिक मंतरी के एक प्रस्ताओं के बाद में एक राष्टियता लोंग को परदान के जाता है इसके साथ परदान मंत क्री के आदेष के बाद में ये सिस्टम लागो किया जाएगा लेकिन अभी बदलाओ किया गया है कहा गया है कि सऊधी नागरिता कानून के कारकारि बिनमे के अंदर 6 आथ 28 को हटा दिया गया है जिसके लिए अंतरिक मंतराले को कानून के अनुच्षेद 8 के नसार पाएंगे और ये सिस्टेम जल्द लागों किया गया है क्योंकि पहले कई लोग सौधी अरब के इंदर राश्टेता पार चुके हैं अब इसका पालन किया जाएगा जो नियम अभी लागों किया गया है दोस्तों सौधी की अगली बडेट एक बेहद इंपोर्टन अब डेट हैं अब यहां पर बता दें किसको फाइदा होने वाला है अठारा साल से कम उम्र के सभी बेखते चात्र बिकलांग लोग कैंसर रोगी पर्थम सिड़ी के सहीद साथ हुआर से अधिक आयो के लोग को चूट दिया गया है और आगे कहा गया है कि डिसकाउंट कार्ड का उप आगे गया है कि साड़े 5 बजे से 11 बय तक रियाद बस से चोटे कार्ड प्राप्त कर सकते हो और यहाँ पर अपडेट के 엉सार ये कहा गया है कि सब परसंट आपको छोड़ दिया जाएगा पहला चण भी स्टार्ट कर दिया गया है